दवश्कार दोस्तों Citizenship Amendment Bill इस सरकार जो की सावारकर और गोजसे को पूझते हैं आज एक मैंने हिंदु राष्ट बनाने की तरफ उनकी तरफ से ये एक और ख़दम है आज मैंने एक किसी ने मुझे पोस्टर फॉरवर्ड किया उसमें लिखा था उसने पैर चुए और गोली मार दी इसने माथा टेका और संविधान जला दिया अब आप जानते हैं किसने पैर चुकर गोली मारी और किसने माथा टेक कर संविधान जला दिया यह जो कानून लाया गया है इसमें यह कहा गया है कि जो शरणार थी तीन सिर्फ तीन देशों के पाकिस्तान बंगलादेश और अफगानिस्तान इन तीन देशों से कोई धार्मिक शरणार थी अगर हिंदुस्तान दिसंबर दो हजार चौदा के पहले आये हैं और अगर वो नौर्टीस्ट के स्टेट्स के जो ट्राइबल एरियास हैं जो आदिवासी छेतर हैं और जो इनर लाइन परमिट के छेतर हैं अगर उनके बाहर रहते हैं तो उनको भारत सरकार राश्ट्रियता दे सकती है ये कानून में कहा गया है अब देखिए कितने आधार पर ये कानून गेर समविधानिक डिस्क्रिमिनेटरी आर्बिटरी है पहली बात तो इसमें लिखा है कि सिर्वो शरणार थी जो की हिंदू या पार्सी या पाच्छे धर्म के नाम लिखे हैं उसमें मुस्लिम नहीं लिखा उसमें कुछ और धर्म नहीं लिखे में तो मुस्लिम नहीं लिखा और उसमें जो नास्तिक हैं जो कोई धर्म के नहीं हैं उनका नाम भी नहीं लिखा वो भी नहीं लिखा फिर इन्होंने लिखा कि सिर्थ तीम देश, यानि कि पाकिस्तान, बंगलादेश और अफगानिस्तान, उसमें श्री लंका जहां से बहुत सारे शरणारती आये हैं, म्यानमार जहां से बहुत सारे शरणारती हिंदुस्तान आये हैं, तिबत, तिबत से भी बहुत आये हैं, व वो देश का कोई जिक्र नहीं किया और बोला है कि 2014 से दिसंबर 2014 के पहले जो आ गए और इनर लाइन पर्मिट के जो छेत्र हैं नौर्थी स्टेट्स में और आदिवासी छेत्र जो हैं उनको एक्स्क्रूड कर दिया तो ये कम से कम पाँच तरे से कैड संविधानिक है हमारा संविधान ये कहता है किसी भी धर्म के आधार पर किसी से भेदबाव नहीं किया जा सकता वो भारत का नागरिक भो चाहें ना हो धर्म के आधार पर भेदबाव नहीं किया जा सकता चाहें वो इस देश का नागरिक हो चाहें ना हो और कोई भी ऐसा कानून नहीं बनाया जा सकता जो धर्म के आधार पर भेदबाव करता है जो आर्बिट्ररी तरीके से ये तै करता है कि हम सिर्फ इन तीन देश के शरणार्तियों को यहां शरण देंगे या उनको नागरिकता देंगे जो यह कहता है कि हम इनर लाइन पर्मिट और आदिवासी छेत्र को अर्बिट्ररी तरीके से इसके बाहर कर देंगे और जो यह कहता है कि दिसंबर 2014 के पहले जो लोग आ गए उनको देंगे उसके बाद जो आए उनको नहीं देंगे इसका क्या आधार है देखिए इसका आधार संवेधानिक तो कोई है नहीं तार्किक तो कोई है नहीं इसका आधार National Register of Citizens में छुपा हुआ अब National Register of Citizens में क्या हुआ पहले इन्होंने आसाम में बनाया जिसमें कहते हैं कि जो भारत के नागरिक हैं उनका नाम हम इस Register में लिखेंगे जो नहीं है उनका नहीं लिखेंगे और सबसे बोला कि तुम लोग apply करो और तुम लोग अपनी application के साथ दस्तावेश दो birth certificate दो या जो तुमने जमीन खरीदी हुई है उसके कोई दस्तावेश दो या अपने school के दस्तावेश दो अब पहली बात तो यही गेर संवधानिक है गेर कानूनी है कि किसी जने से आप ये बोलें कि तुम अपनी नागरिकता सिद करो अरे अगर सरकार को या किसी को कोई शक है हमारी नागरिकता के उपर तो वो आपत्ती उठा कर वो सिद करें कि हम हिंदुस्तान के नागरिक नहीं है जब किसी के खिलाब कोई अपराज साबित करना होता है तो ये नहीं कहा जाता कि तुम अपने आपको बेकसूर सिद करो ये कहा जाता है कि सरकार या पुलीस उसको कसूरवार सिद करे beyond reasonable doubt उसको सिद करे यहां तो आप ये कह रहे हैं कि तुम अपनी नागरिकता सिद करो और अगर नहीं कर पाए तो तुम को हम detention center में डाल देंगे तुम को कैद करके detention center में डाल दिया जाएगा इससे बड़ी सजा किसी के लिए क्या हो सकती है और इसमें सरकार को सिद करने के बजाए आप से कहा जा रहा है कि तुम सिद करो कि तुम हिंदुस्तान के नागरिक हो और इस तरह से सिद करो कि इस तरह के कुछ 4-6-8 दस्तावेश लेकर आओ और उसमें भी अगर एक जगे आपके नाम की spelling फरक है दूसरी जगे फरक है तो दोनों documents को reject कर दिया जाता है ये मामला जब सुप्रीम कोर्ट के सामने गया था पहले तो सुप्रीम कोर्ट ने कही साल पहले ये बात कही थी कि आप किसी से नागरिकता सिद करने के लिए ये नहीं कह सकते कि तुम ये चंद दस्तावेश पेश करो कोई भी evidence अगर वो हलफ नामा देता है कि मैं यहां पर इस इस स्थान पे पिछले 50 साल से रह रहा हूँ और अपने कुछ पड़ोसियों का भी हलफ नामा देता है तो उसको मान लिया जाएगा जब तक कि कोई ये ना कह दे कि भई ये तुमने जूट बोला है अपने हलफ नामे में उसके बाद अगर स्पेलिंग में मिस्टेक हो उसको भी रिजेक कर दिया जाता है और उसके बाद कहा जाता है कि तुम फॉरिनर्स ट्राइबियूनल में जाओ वहाँ पर अपनी नागरिकता सिद करो और फॉरिनर्स ट्राइबियूनल जो उन्होंने असाम में बनाए है उसमें ऐसे लोगों को बठा दिया है पहली बात तो सारे सरकारी जिनको कोई जज का एक्सपीरियंस नहीं है उन लोगों को वहाँ बठा दिया है और फिर उन लोगों को ये बोला गया है कि तुम जितने जादा लोगों को गेर नागरिक ठेराओगे उतना ही तुमको एक्सटेंशन दिया जाएगा एक-एक साल के लिए उनको पोस्ट किया जाता है और एक्सटेंशन इस अधार पर दिया जाता है और फिर कहा जाता है कि अगर Foreigners Tribunal ने आपको कह दिया कि नहीं आप हिंदुस्तान के नागरिक नहीं है चाहे ये ना बताएं कि आप कहां के नागरिक है देखिए ये लोग जिनको National Register of Citizens में नहीं रखा गया है या जिसको Foreigners Tribunal कह देता है कि तुम हिंदुस्तान के नागरिक नहीं हो उनको ये नहीं बताएं जाता कि कहां के नागरिक हो यानि कि उनको stateless ठरा दिया जाता है कि किसी भी देश के नागरिक नहीं है और उनको detention center में डाल दिया जाता है ये बिलकुल पूरा काम National Register of Citizens का बिलकुल अमानवी तरीके से गैर कानूनी गैर सम्विधानिक तरीके से चल रहा है अब इनके लिए दिक्कत ये हुई कि आसाम में जो बना register उसमें 19 लोग 19 लाख लोग उसके बाहर आ गए और उन 19 लाख में से अधिकतर गैर मुस्लिम है ये सरकार तो ये चाहती थी कि सिर्फ मुस्लिम लोग उस register के बाहर रहे लेकिन जादा तर जो बाहर उसके आए वो हिंदू या दूसरे धर्म के लोग थे मुसल्मान नहीं थे तब इन्होंने ये बोला कि अच्छा हम ये कानून लाएंगे जिसमें जितने गैर मुस्लिम लोग है उनको हम शरणार्थी मानकर हिंदूस्तान का नागरिक बना देंगे इसलिए ये कानून लाया गया कि मुसल्मानों को हम छोड़ देंगे बाकी लोगों को ले आएंगे और और क्योंकि नौर्टीस्ट में हिंदू मुसलिम के आधार पर वो लोग नहीं कह रहे थे वो लोग नौर्टीस्ट के लोग ये कह रहे थे कि हमारे राज्यों में आसाम के लोग ये कह रहे थे कि हमारे राज्य में आसाम के बाहर के लोग बहुत सारे आकर आ गए हैं जिससे की हमारी आइडेंटिटी खत्रे में हो गई है उन लोगों को शांत करने के लिए इन लोगों ने ये फिर सोचा कि अच्छा हम नौर्ट इस्ट के जो इनर लाइन पर्मिट के एरियाज है उनको इसमें से निकाल दे जो आदिवासी छेत्र हैं उनको इसमें से निकाल दे इसलिए ये सब किया गया मतलब सब तोड मरोड के हर चीज आर्बिटरी पहले तो उसमें मुसल्मानों को बाहर रखना आर्बिटरी उसके बाद उसमें ये कह देना कि जो सिर्फ इन तीन देशों से आए हैं बाकी देशों से बाकी देशों को बाहर रखना ये arbitrary फिर ये कह देना कि inner line permit के areas या अधिवैसी area को बाहर रखा जाएगा ये arbitrary फिर उसके बाद 2000 दिसंबर 2014 की date लगा देना ये arbitrary ये सब इसलिए किया गया कि हम एक शडियंद्र के साथ किसी तरह से ये कर दें कि मुसलमानों को तरह दिया जाए और बाकी लोगों को इंदर कर दिया तो देखे अब इस देश में जूम और अन्याय का घड़ा पूरा भर गया है इस इस सरकार का जुम और अन्याय का खड़ा पूरा भर गया है और जब कोई जुल्म और अन्याय का घड़ा पूरा भर जाता है तो देश में फिर एक ऐसी ऐसा तूफान आता है जो आज जिस तूफान की शुरुवात आज हमको पूरे देश में दिख रही है और वो तूफान जो सत्ता में तक्त पर बैठे हैं उनको उखाण फेकता है और वो तूफान की शुरुवात आज हो चुकी है जैसे सहीदा जी ने बोला इस कानून के खिलाब हमको सत्याग रह करना चाहिए नौन को अपरेशन करना चाहिए गांदी जी ने हम लोगों को सबको सिखाया था जब बहुत ही कोई अन्याय पूर्ण कानून हो तो उस कानून का पालन ना करना हर नागरिक का सिर्फ अधिकारी नहीं हर नागरिक का दैत्व है और वो समय आ गया है चाहे हिंडू हो चाहे मुस्लिम चाहे सिख हो चाहे इसाई चाहे जैन हो पार्सी सब लोगों को इस कानून का पहिशकार करना चाहिए सिबिल डिसोबीडियन्स करना चाहिए सत्याग रह करना चाहिए नौन को अपरेशन करना चाहिए और सब को बोलना चाहिए कि हम National Register of Citizens में अपना नाम दर्फ नहीं कराएंगे। आपको जो करना हो, जो हिम्मत हो आप कर लीजे। आपको इस देश के सब नागरिकों को डिटेंशन सेंटर में बंद करना हो। आपको अगर इतना दम है तो करकर दिखा दीजे। और जिस दिन इस Non Cooperation की आग, इस सत्या ग्रे की आग भड़क उठती है देश में, तो जैसे मैंने बोला, इस देश में भूचाल आ जाएगा, तुफान आ जाएगा। हिंसा का तुफान नहीं आना चाहिए, अहिंसक तरीके से इस देश में एक बड़ा तुफान आना चाहिए, जो इन सबताधारियों को खाल कर ठेख दे। यही मेरी उमीद है और यही मेरी आशा है इंकलाब जैहन।